कोशलदास यूनिवर्सिटी हनुमानगर राजस्तान में होने वाले मल्खम और मार्शल आर्ट्स प्रतियोगिता में टेक्निकल ऑफेसर के रूप में सर्गुजा चीली का आरक्षक चंदन टोपो का चैन हुआ है अल इंडिया मल्खम चैन्पियंशिप प्रतियोगिता तीन अप्रेल से चे अप्रेल को राजस्तान के हनुमानगर में होगी वर्दमान में आरक्षक चंदन टोपो सर्गुजा रेंज में हिमत कारिक्रम के मुख्य प्रशिक्षक हैं जिसमें सर्गुजा संभाग की महिलाओं को मार्सल आर्ट का प्रशिक्षन देकर शशक्त बनाता च्वा रहा है लंबे समय से आरक्षक ऑल इंडिया मल्खम और मार्सल आर्ट से जुड़े हैं अंभिकापुर से जावेद अक्तर की रिपूर्ट हाँ मैं चंदन टोपो सर्गुजा जीला मैं अभी हिमत कारिक्रम का चीप कोच आपको ही क्या कुछ पाधी मिली हैं कहीं जाने वाले हैं क्या है पूरा बता देंगे हाँ अभी आल इंडिया मल्खम इनिवर्सिटी गेम्स के लिए मुझे ओपिसियल टेक्निकल ओफिसल की रूप में चेंग किया गया है और मैं 37 गड़ की पुलिस परिवार की ओर से वहां आल इंडिया कंपिटिशन में टेक्निकल ओफिसल की रूप में जा रहा हूँ यह कहां होगा कंपिटिशन यह हनुमान गड़ राष्थान में होना है जो तीन तारीक से तारीक तक होना है अपरेल में इसका क्या उद्यस यह हो हां क्या क्यों मतलत मुलेगा आ कुछ दिदमीया से अब भी को आगे हमारा मल्खम से जुड़ा हुआ जो भी गवर्मेंट से जुड़ा हुआ है उसके लिए आगे चैनित होगा आले इंडिया के लिए जो चैनित होता है वो होगा उसके बाद चितने भी आगे गेमस होगे ओजो एस्पोर्ट सी जो अपने गवर्मेंट से उसके माध्यम से स्लेक्ट करके आगे बढ़ेंगे खिलारी यहां से स्लेक्षन हमारी सर्गुजा इनिवर्सिटी से इस बार उनका प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाया च्योंकि 36 गड़ से और जगा के इनिवर्सिटी से जा रहे हैं बच्चे यहां से स्रिप टेक्निकल ऊपिसले मैं स्वेम जा रहा हूं और बाकी किसी गया ने हुआ है आपका नमर ने जीटेट, बेज़ फॉर्स से वे नाथ लाएं यहां जाएंगा है, यहां चंदर फॉर्स पर रहा है, पासपोर्ट का चेंज वार देने वाले जह हुआ है, जो हमने सर्गुजा जिल्ले में उस रषप पहते हैं पुर्जिले में भी जिसका आगाज हुआ है हिमद प्रोजेक्ट जिसके अंदर में पुलिस जो है युवतियों को मार्शल आर्ट्स को कुछ ट्रेनिंग देती है अपने आत्मरक्षा के लिए इस प्रोजेक्ट के अंदर में जो ट्रेनर का काम करता है जो हमारा विभाग का आरक्षक है चंतन टुपो उसका जो चैन है कोशलतास उन्वेसिटी में खेलो इंडिया के तहत औल इंडिया उन्वेसिटी का जो कॉंपिडिशन होने वाला है हनुमानकड राजस्थान में उसमें टेक्निकल ओफिसर के रूप में हुआ है उसमें वो मलखम